हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं SHAINA PARMAR और आज आपके लिए लेके आई हूं वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो। जैसे कि हमें सभी को पता है कि ये पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन की वजह से ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं, तो बच्चों का टीचर्स के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पाया है। उसका रिज़ल्ट क्या निकला है कि बच्चों को syllabus के बारे में, बुक्स के बारे में, क्वेश्चन पेपर के बारे में या क्वेश्चन को कैसे अटैम्प्ट करना है इसके बारे में कुछ खास पता नहीं चल रहा। जो नए स्टूडेंट हैं, जिन्होंने पहले एग्ज़ाम दे रखे हैं, शायद उनको इतनी प्रॉब्लम नहीं आ रही है। तो ये नए बच्चों के लिए स्पेशल वीडियो बना रही हूँ। तो जो प्राइवेट स्टूडेंट हैं या फिर जो रेगुलर स्टूडेंट हैं, दोनों के ही काम आने वाली है। हाँ, वैसे मेरा सब्जेक्ट जैसे कि हिस्ट्री है, तो मैंने इसमें मेन हिस्ट्री को रखा है, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपका syllabus का पैटर्न थोड़ा सा डिफरेंट है तो कोई बात नहीं, लेकिन पेपर को कैसे अटेम्प्ट करना है और क्वेश्चन कैसे लिखना है तो आप सारा इसमें से सीख सकते हैं। ये वीडियो मैं बोथ यूजी एंड PG के लिए बना रही हूँ। इसमें मैं आपको बताऊंगी कि syllabus का पैटर्न कैसा होता है, पेपर का पैटर्न कैसा होना चाहिए और इसके अलावा टोटल मार्क्स कितने होते हैं पेपर के, और जो हमें क्वेश्चन आता है एटीन मार्क्स का, उसको कैसे अटेम्प्ट करना है, उसमें लिखना क्या है, कितना लिखना है, तो यही बच्चों के लिए प्रॉब्लम है। तो ये सभी यूजी के सभी सेमेस्टर के लिए और सभी PG के सभी सेमेस्टर्स के लिए ये वीडियो है। तो इसमें कुछ मुश्किल नहीं है, बहुत ध्यान से देखना और बड़ी आसानी से समझ लग जाता है। तो इसमें मैं आपको बता रही हूँ कि आपका syllabus कैसे होता है। syllabus होता है चार यूनिट में। यूनिट वन में हमारे पास तीन लेसन हैं, तीन भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, और ज़्यादातर तीन ही होते हैं, ठीक है। तो यूनिट वन में हमारे पास तीन लेसन हैं, तीन लेसन हैं और यूनिट टू में भी हमारे पास ऐसे ही तीन हैं, यूनिट थ्री में भी तीन है, यूनिट फोर में भी हमारे पास तीन है। जो यूजी क्लासेस हैं उनमें सिर्फ इतना फ़र्क है कि यूनिट फोर में दो चैप्टर होते हैं और साथ में मैप होता है। कुछ नए syllabus में एक ही मैप है, अदरवाइज तीन मैप हैं। तो इस हिसाब से आपके पास एक syllabus होता है। इस syllabus को हम डिसाइड कैसे करते हैं कि जब एग्जाम आ गए तो हमें कितना पढ़ के जाना है। तो PAPER PATTERN मैं आपको बाद में बताती हूँ, पहले हमने डिसाइड कैसे करना है। हमें होता है क्योंकि यूनिट वन में दो क्वेश्चन आते हैं, तो हम क्या करते हैं, इन तीन में से कोई दो चैप्टर हम डिसाइड कर लेते हैं कि हमें यहीं पढ़ने हैं, एनी टू, आप एक छोड़ सकते हो पूरा चैप्टर। और पढ़ना वही है जो आपके syllabus में क्वेश्चन दिए होते हैं, बुक्स में बहुत कुछ एक्स्ट्रा होता है, वो सब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद यूनिट टू में भी ऐसे ही तीन हैं, आप इनमें से भी कोई टू पढ़ सकते हैं। यूनिट थ्री में भी आपके पास तीन है, आप इनमें से भी कोई दो पढ़ सकते हो, कोई भी दो ले सक-, ले सकते हो आप। सेवन एट नाइन में से सेवन एट पढ़ सकते हो, सेवन नाइन पढ़ सकते हो, एट नाइन पढ़ सकते हो, जो आपको चैप्टर इजी लग रहा है जिसे आप आसानी से पढ़ सकते हो। ऐसे ही फोर यूनिट में आपके पास दो चैप्टर हैं और एक मैप है या तीन मैप है। तो अगर आपने, क्योंकि इसमें से भी दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में आने हैं, तो अगर आपने दोनों लेसन कर क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है पेपर में तो आप ये दो चैप्टर कीजिए तैयार। अदरवाइज़ अगर आपने मैप करना है तो आप ये मैप कीजिए। मैप में ज़्यादातर ज़्यादातर हमारे पास हिस्टोरिकल प्लेसेस ही आते हैं, लेकिन हम रिस्क नहीं ले सकते, इसलिए अगर तीन मैप दिए तो तीनों ही तैयार कीजिए, और अगर एक दिया है तो एक मैप तैयार कीजिए। तो इन दो चैप्टर में से और इन तीन मैप में से आपको एक क्वेश्चन इसमें से भी अटेम्प्ट करना है, दो ही आएंगे। तो आप इसमें से कुछ भी एक चीज़ डिसाइड कीजिए, चाहे ये दो चैप्टर कर लीजिए, चाहे ये तीन मैप कर लीजिए, जो आपको ईजी लगता है। हाँ, PG क्लासेस में आपके पास यहाँ मैप नहीं होता, यहाँ पे आपके पास क्या होता है, क्वेश्चन ही होता है। तो उन तीन में से आप कोई भी दो क्वेश्चन कर सकते हैं। तो ये है आपके पेपर का, सॉरी syllabus का स्टाइल। उसके बाद आता है हमारा पेपर का पैटर्न क्या है। तो ये मैं बहुत प्राइवेट एंड रेगुलर बच्चों को बता रही हूँ, क्योंकि बहुत बच्चों को प्रॉब्लम होती है, वो बार बार पूछते हैं कि हमने पेपर कैसे अटैम्प्ट करना है। देखो, अगर तो ऑनलाइन एग्जाम होते हैं और गवर्नमेंट या यूनिवर्सिटी कोई डिसीजन लेती है कि नहीं आप कोई भी दो कर लो, तीन कर लो, जैसे इस बार हुआ है, फिर बात अलग है। लेकिन जो हमारा रूल है, यूनिवर्सिटी का रूल है, उसके अकॉर्डिंगली आपको बता रही हूँ। तीन घंटे का आपका पेपर होगा। प्राइवेट स्टूडेंट ने हंड्रेड मार्क्स का करना है और रेगुलर स्टूडेंट ने नाइन्टी मार्क्स का करना है, क्योंकि दस मार्क्स की उनकी असेसमेंट जो है वो कॉलेज की तरफ से जाएगी। ठीक है, तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन आपके पास होगा शॉर्ट आंसर टाइप। ये एक कंपलसरी क्वेश्चन होता है। इस कंपलसरी क्वेश्चन में आपको वो पंद्रह क्वेश्चन देते हैं, पंद्रह में से आपने नौ करने होते हैं। नौ क्वेश्चन करते हैं टू मार्क्स के, एटीन मार्क्स बनते हैं आपके। आप ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस से तीस वर्ड्स में वो क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं, यानी तीन लाइंस मैक्सिमम आप लिख लो, सफिशिएंट है। इसमें आपको ये बात ध्यान रखनी है, अगर आप प्राइवेट स्टूडेंट हैं तो आपने यहाँ पे दस क्वेश्चन करने हैं, क्योंकि आपके दस इंटू टू ट्वेंटी तभी मार्क्स बनेंगे, क्योंकि आपके जो पूरे क्वेश्चन पेपर में आपने पांच क्वेश्चन करने होते हैं। तो जो प्राइवेट स्टूडेंट है उनके ट्वेंटी इंटू फाइव बनते हैं हंड्रेड मार्क्स, और जो रेगुलर स्टूडेंट है उनके बनते हैं five into eighteen ninety marks. ऐसा ही आपने यूनिट वन में आपके पास दो क्वेश्चन आएंगे एग्जाम में, और आप उसमें से तो यूनिट वन में आपको उन्होंने दो क्वेश्चन दिए हैं, दोनों ही अठारह अठारह नंबर के हैं। ठीक है, आप इन दो में से कोई भी एक कर सकते हैं, किसी भी, किसी को भी छोड़ सकते हैं, वो आपकी चॉइस है। तो जैसे मैंने आपको बताया था कि syllabus में वो आपको तीन चैप्टर दे रहे हैं, तो उसमें से आप कोई भी एक चैप्टर छोड़ सकते हैं तैयारी करने के लिए। तो जैसे कि ये दो चैप्टर आपने हंड्रेड परसेंट तैयार किए हैं, तो इसमें से इसमें से एक क्वेश्चन तो पक्का ही आएगा। तो यहाँ पे वो क्वेश्चन अगर आ जाता है, यहाँ पे आ जाता है, तो आप उन दोनों में से कोई भी एक कर सकते हो। यूनिट टू में भी ऐसा ही करना है, यूनिट थ्री में भी ऐसा ही करना है, यूनिट फोर में भी ऐसा ही करना है, वो आपकी इच्छा है। अगर आपने मैप करना है तो मैप कीजिए, क्वेश्चन करना है तो क्वेश्चन कीजिए।
हाँ, PG क्लासेस में आपको यहाँ पे मैप नहीं आएगा, वो आपको क्वेश्चन ही डालेंगे। मैप आया तो आपने टेन प्लेसेस आए हैं तो टेन ही भरने हैं, फाइव आए हैं तो फाइव ही भरने हैं, वो उस उसके अकॉर्डिंगली आपके टेन मार्क्स एडजस्ट हो जाएंगे। टेन मार्क्स आपके प्लेसेस फिल करने के होंगे और एट मार्क्स आपके एक्सप्लेनेशन के होंगे। प्राइवेट के लिए यहाँ पे टेन मार्क्स ही होंगे क्योंकि उनका ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है और रेगुलर वालों का एटीन मार्क्स का क्वेश्चन है। तो आप अपने मार्क्स के अकॉर्डिंगली पेपर अटेम्प्ट करेंगे। थ्री आवर में आपको ये पेपर करना होगा और पांच क्वेश्चन आपको टोटल करने हैं। आपके क्वेश्चन बनते हैं नाइन, नाइन में से आप टोटल फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे। ये कह सकते हैं कि एक तो आपका कंपलसरी ही है, लेकिन आप इन आठ में से कोई भी चार करेंगे। कोई भी चार कैसे करेंगे? अकॉर्डिंग टू यूनिट, यानी इन दो में से एक, इन दो में से एक, इन दो में से एक और इन दो में से एक। इस तरह से आपका ये क्वेश्चन पेपर आपके पास आएगा। अभी मैं आपको एक क्वेश्चन पेपर भी दिखाती हूँ, बाई चांस मुझे मिल गया है पड़ा हुआ, ये एक फाइनल क्लास का एक क्वेश्चन पेपर है यूनिवर्सिटी का। देखें इस तरह से आपका यहाँ पे रोल नंबर आपने लिखना होता है, यहाँ पे एग्जाम कोड लिखा है जो आपको भरना होता है आंसर शीट में। ये सब्जेक्ट कोड है, ये आपका ये हाउस टेस्ट का कोई क्वेश्चन पेपर मुझे मिला है 2015 का, और आपके पास कुछ ना कुछ यहाँ पे लिखा ही होगा कि कौन से एग्जामिनेशन, ठीक है। ये देखें three hours and ninety marks. तो पहला जो आपका है नाइन आंसर्स देने हैं आपको, ठीक है, नाइन इंटू टू एटीन, ये आपके क्वेश्चन हो गए। और उसके बाद यहाँ पे देखें इस तरह से आपको क्वेश्चन आएंगे। यूनिट वन में दो क्वेश्चन है, कोई एक कर लीजिए, टू में से कोई एक कर लीजिए, थ्री में से कोई एक कर लीजिए, और यूनिट फोर में उन्होंने एक क्वेश्चन और एक मैप डाला है। तो दस प्लेसेस भरने हैं और साथ में कोई चार जिसकी आपने एक्सप्लेनेशन देनी है। तो इस तरह से आपका क्वेश्चन पेपर आपको एग्जाम में आएगा। थ्री लैंग्वेजेस में आता है हमेशा, पंजाबी, इंग्लिश एंड हिंदी में, तो आपको लैंग्वेज की प्रॉब्लम नहीं होगी। अब आया वेरी इंपॉर्टेंट कि पेपर में लिखना कैसे है। बच्चों को क्लास टेस्ट में भी लिखना नहीं आता और एग्जाम में लिखना भी नहीं आता कि आखिर क्वेश्चन को लिखें कैसे। ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि कंटेंट क्या लिखना है और कैसे लिखना है। ये हमारे पास एक एग्जाम्पल है, जैसे मैंने लिख रखा है explain social and political life of anything, you can say Aryans या गुप्ता पीरियड, एनीथिंग, कुछ भी आ गया आपको क्वेश्चन या कॉजेज आ गए हैं। तो शुरुआत में आप पहले लिखेंगे इंट्रोडक्शन यानी भूमिका, जिसे हम जान पहचान कहते हैं, ठीक है। तो 12 से 15 लाइंस में आप इंट्रोडक्शन लिख देंगे, कम कम से कम आपके पास 15 लाइन की इंट्रोडक्शन होनी चाहिए। उसमें आप इंट्रोडक्शन में क्या लिखेंगे, जिसके बारे में पूछा गया है, जैसे कॉजेज पूछे गए हैं, अगर पानीपत की लड़ाई के कॉजेज पूछेंगे तो आप पानीपत के बारे में, जिनके बीच में लड़ाई हुई है उन दोनों के बारे में उनकी भूमिका बना देंगे यहाँ पे कि आखिर यहाँ पे लड़ाई होने वाली है और ये लोग कौन-कौन हैं, कहाँ-कहाँ से आए हैं। इंट्रोडक्शन के बाद आप एक कोटेशन लिखेंगे। कोटेशन क्या है?
अगर किसी ने कुछ अपने शब्दों में कोई बात कही है किसी इतिहासकार ने, उसी के शब्दों को उठा के जब आप अपने क्वेश्चन में लिख देते हैं उसे कहते हैं कोट करना। तो यहाँ पे आप, यहाँ पे अगर आप कोटेशन लिखते हैं तो ये बड़ी अच्छी बात होती है, आपके क्वेश्चन को इम्प्रेशन देती है कि आपने कौन सी बुक्स पढ़ी हैं। तो आप जैसे ए एल बाशम जी हैं, उन्होंने बुक लिखी है वंडर that was India, आप लिखेंगे according to A L Basham. अगर आपको उनकी बुक का नेम याद है तो आप यहाँ पे बुक का नेम भी लिख सकते हैं। उसके बाद जो उन्होंने एक या दो लाइनें आपको याद हो जाती हैं जो उन्होंने कही हैं पर्टिकुलर उस चीज़ के लिए, जैसे एल बाशम ने एशियंट इंडिया के ऊपर काफ़ी कुछ लिखा है, अगर उनकी कोई लाइन याद है तो आप यहाँ लिख सकते हो। लेकिन ये याद रखना ज़रूरी है कि उस क्वेश्चन से वो रेलेवेंट बुक हो और उस राइटर की वो उस पीरियड के ऊपर बुक्स लिखी गई हों। अगर जैसे ये एशियंट इंडिया क्वेश्चन है तो हमारे पास राइटर भी एशियंट इंडिया का होना चाहिए। अगर ये क्वेश्चन मॉडर्न इंडिया से रिलेटेड है तो यहाँ पे हमारे पास राइटर भी मॉडर्न का होना चाहिए। अगर वर्ल्ड का कोई क्वेश्चन है तो वर्ल्ड का राइटर हमारे पास होना चाहिए। कोटेशन लिखने के बाद हम, जैसे यहाँ पे हमने सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ लिखी है, दो क्वेश्चन इकट्ठे आए हैं, तो पहले हम सोशल लाइफ का पॉइंट बनाएंगे। कम से कम दो पेज में छः से आठ पॉइंट आप लिखोगे जिनको आप एक्सप्लेन करोगे, सोशल कॉजेज हो गए या सोशल लाइफ के हो गए, तो इतने पॉइंट्स आप दो पेज में कंप्लीट करेंगे और उनके बीच में रेलेवेंट मटेरियल लिखे। अगर कोटेशन दोबारा यहाँ पे किसी चीज़ की देनी पड़ती है आपको तो दे सकते हैं। ऐसे ही पॉलिटिकल लाइफ के अगर दो पेज लिखेंगे, सिक्स टू एट पॉइंट्स लिख दें, यानी टोटल आपके पास ये चार पेज हो गए और एक पेज हम इसका बना लेते हैं, पांच पेज हो गए, तो छः पेज में आपका एक क्वेश्चन आराम से बन जाता है अगर आपके पास रेलेवेंट मटेरियल है। अगर मटेरियल कम है तो आप कम भी लिख सकते हैं और मटेरियल ज़्यादा है तो आप उसको उस हिसाब से इंट्रोडक्शन को कम कर सकते हैं, थोड़ा कंक्लूजन को कम कर सकते हैं, लेकिन मटेरियल जरूर लिखें। फिर वो सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ लिखने के बाद आप फिर से किसी को कोट कर सकते हैं कि R S Sharma, according to R S Sharma उनकी बुक है एशियंट इंडिया, तो अगर एशियंट इंडिया का क्वेश्चन है तो उस, उसके बारे में लिखें। अगर किसी चाइना का क्वेश्चन है, जापान का क्वेश्चन है, अमेरिका का क्वेश्चन है, तो जिस व्यक्ति ने उस पर्टिकुलर हिस्ट्री के बारे में लिखा है उसकी बुक और उस राइटर का नाम लिख के आप उसकी किसी बात को कोट कर सकते हैं। अगर आपको मुश्किल लगता है तो मत करें, लेकिन अगर आपको आसान लगता है तो ज़रूर करें क्वेश्चन का इंप्रेशन बढ़ाने के लिए। आप दो कोटेशंस तो एटलीस्ट यूज़ करें, एक ऊपर कर लें, एक यहाँ पे कर लें। अगर एक ही कर सकते हैं तो एक ही करें, अगर दो से भी या ज़्यादा कर सकते हैं तो दो से ज़्यादा करें, लेकिन सारा क्वेश्चन कोटेशन से ना भर दें। अच्छा लगेगा अगर आपको कोटेशन यूज़ किया है और किसी बुक का नाम देते हैं तो। फिर ये आपका क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो गया, आपने सोशल भी लिख दिया, पॉलिटिकल रीजन भी लिख दिए। उसके बाद आप, आप कंक्लूड करेंगे, कंक्लूजन जरूर लिखें, सिट्टा जिसे बोलते हैं, निष्कर्ष। दस लाइनों में उस क्वेश्चन का कंक्लूजन जरूर करें जो आपका लास्ट पेज होगा एंड में। अगर आप लिखते लिखते क्वेश्चन को बीच में ही छोड़ देते तो ऐसे लगता है कि ये क्वेश्चन कंप्लीट नहीं है। तो ये जब लास्ट आ गया आपके क्वेश्चन का तो वहां पे लिखें कंक्लूजन, निष्कर्ष या सिट्टा। तो कम से कम पांच और ज़्यादा से ज़्यादा दस से बारह लाइंस तक आप इस कंक्लूजन को लिखें कि आखिर इसका नतीजा क्या निकला।
तो ये लड़ाई हुई है तो इसका नतीजा क्या लिखा, या ये जो सभ्यता है ये सभ्यता कैसी थी, यहाँ के लोग कैसे थे, ये सब सारा आपने कंक्लूड किया है, वो सारा आप यहाँ पे जरूर लिखें। तो इस हिसाब से आप एक क्वेश्चन को तैयार करें। अपने पास हमेशा ये याद रखें कि बिना इंट्रोडक्शन और बिना कंक्लूजन के किसी क्वेश्चन को कंप्लीट ना करें। और आपके पास मैं ये फिर से बता रही हूँ कि पांच क्वेश्चन करने हैं। आप देख सकते हैं ये रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए, ये प्राइवेट स्टूडेंट्स के लिए हैं। और ये आप याद रखें कि जो मैप में आपने एक्सप्लेनेशन देनी है, कम से कम चार से पांच लाइंस में वो एक्सप्लेनेशन जरूर दें जिस भी प्लेस के बारे में एक्सप्लेन करना है। तो अगर आपको अभी भी इसमें कुछ मुश्किल आ रही है तो आप कभी भी मुझे मेल कर सकते हो। मेरा ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इसके अलावा कोई और इन्फॉर्मेशन आप पूछना चाहते हो तो उसके लिए भी आप मेरे से कांटेक्ट करें। चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.